कि मुझे तो समझ नहीं आता है किसी चीज की उमेद की कौन सी एक्सपेक्टेशन थी हमारा एक मुल्क जो है बहुत बड़ा सिकलर मुल्क है और उस सिकलर मुल्क में आज जो largest minority है नुसलमानों के उनको बुल्डोस किया जा रहा है, उनके घरों को बुल्डोस किया जा रहा है, उनकी जिंदगी को बुल्डोस किया जा रहा है, उनकी लाइवली हुड को रोजगार को बुल्डोस किया जा रहा है, और यही प्राइम निस्टर है कि कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में ज बोइसे में वजीराज्म यहां आते हैं और फिर वो यहां बात करते हैं पिएपीय बिएपीय लगा अनके की अचिए भर छाय भी चा ।लगाए长 है। यहां हिसलिए जान की आ कि नोक्रिया वह जा रही हैं यहां के जो हमारे मिनर्ल हैं जाए वह आपका माघुल हो ज्याहे वह आपकी बीरेद बाजरी हो चाहे जमू के शेराब की दुकाने हो सब hani ठीकिडार को दे जा रहे हैं हमारी जमीन पे सेल लग रही है जब लगा कि कश्मीर में हालात खराब हैं जमू कश्मीर में और कोई बाहर का जमीन खरीदने के लिए तयार नहीं है तो पचास पेसे दी जो है स्टैंट ड्यूटी को कम किया गया सिर्फ इसलिए कि यहां की जमीन का भी भी लृष्शन होते हैं और हमारे यहां ब्तरी किसंट का अंदेरे में हमें दकेल दिया है आज आपने देखा की मबारक महीने ना तो इफ्टारि के वक्त बिजली ना तो सहरी के वक्त बिजली और जमू में ऐतनी गर्मी में वहां भी बिजली का बहुत बुरा हाल है बिर आजम्ट इसके गर के बाहर, जहांगिर्पूरी में, वहां इतना बड़ा टांड़ावी चल रहा है, सुप्राइम कोट की बात नहीं सुनी जा रही है। सुप्रीम कोड को के एम कि तामील नहीं हो रही है. उसकी बेज़ती हो जम्हु कश्मीर को तो इन्होंने अपनी करफ से कोई कसर बाकी नहीं रखी जम्हु कश्मीर को अंदेरों में गसीटने की, दक्यलने की, क्यूंकि उसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे रमजान का पाक महीना है, जिसमें यहां अंदेरा ही अंदेरा है, तो यह हमारी पूरी पे भी नहीं आ सकता, वो सड़क पे आएगा तो उसे UA-PA, PSA नहीं लगाते हैं, क्यूंकि PSA में लगता है, इनको बेल ना हो जाए, अब UA-PA के अंदर लोगों को बंद किया जाता है, कोई बात नहीं कर सकता है, कोई आवाज नहीं उठा सकता है, तो यह हमारा माहूल बन ग ठीक है, ठीक है, ठीक है, तैंक यू सो मारा, जमोकरिसी को बुल्डोज किया, अभी देखिए, कल हमारे यहां से जो लोग गे थे वहाँ, वो रात बर वो जो बिचारे बुजर्ग लोग सड़कों पे सोये थे, और रमजान के महीने में ना इफ्तारी ना सेरी, तो यह किस जमूरियत किस पंचायत राज की बात करते हैं, और जमूर आगे क्या किया, जो डॉक्तर मन्मून सिंग के प्रजेक्ट है, उन्हीं का दूसरी बार तीसरी बार रिनाउगरेशन करते हैं, यह क्या तमाशा है, इस सारी चीज़ को रहा है, कपड़े पहनने पे उनकी और मसल्मा रहते हैं, अगर उनके साथ, बुल्डोजर उनकी ओपर चलाया जाए और हमारे वजीराजम जो पूरे मुल्क के वजीराजम है, वो खाली एक कम्यूनिटी के वजीराजम नहीं है, और वो तमाशा देखें, खामोश बैठें, तमाशा देखें, कुछ भी ना करे हैं, तो ऐसे में जब उस जमू कश्मीर आ रहे हैं, जिस जमू कश्मीर को बर्बाद करने में, उन्होंने को एक असर बाकी नहीं रखी, जमू कश्मीर की तबाही कर दिया, हमको एक स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया, हमारे हुको खत्म कर दिया, हमारे लोगों को आर्मी में हो या दूसरी जगह उनको यहां रोजगार दिया जाता है लगर जो यहां जमू किश्मीर के रहने वाले नौजवान है उनके रोजगार का हाल बुरा है उनकी बिरोजगारी 25 फिसदी हो गी है आपके डेली वेजर हैं 60,000 जिनका हमने अपने वक्त में एक प्लैन है था कि इनको रिबिलराइज करने का वो भी बिचारे दरबदर हैं उनकी बात नहीं हो रही है तो सिर्फ कहते हैं कि हम जी नौजवानों को उनके बाप दादा तो हमारे बाप दादा तो हमारा तो प्रैम निस्टर होता था हमारे बाप दादाओं का हमारा तो जो सदरी र क्यानून पास किया गया यह जिनके पास जमीन ही नहीं इनको जमीन ही दिए गई लाज देगी तो फ़ने मुस्तक्बल की बात कर रहे मुस्तक्षो उनुन ने अन्ना कर दी हे नुन के लोगे सकता है यहां तो दम गुड़ता है लोगों का कोई बात करते है तो उसके पीछे यूए पीए अब तो नौजवान भी देखिए सोला तारीक को यह जो है नातिश इदर का खानियार का सोला तारीक को गायब होगए कल उसकी लाश और अब तो लाश भी नहीं देते हैं अब तो उनको भी कहीं जाके दफनाते हैं इतना खून खराबा तो हम तो क्या हम तो यह समझते हैं कि वो जो वाजबाई जी ने एक यहां का एक तरीके कर अपनाया था त पाकिस्तान के इस भात्जीत, यहां भी बात्जीत, एक इन्सानियत का उन्होंने एक अमल अपनाया था, वो तो मिसिंग है इस वक्त विञ्ट जुमू कश्मी तो किस राय है, जुमू कश्मी तो लिबार्टरी बनी है, बुल्डोजर तो यहां के सही चला जब यहां के आईन को ने बुलोज की हमारे जम्हू किश्मीर के आहिं को बुलोज किया इस मुलक के आहिं जिस तरह जमू किश्मीर को चला रहे हैं रिमोट कंट्रोल से जिस तरह जमू कश्मीर कि हर चीज़ को सेल पे रख रहे हैं तो हमें तो ऐसे में कोई election का कोई कोई news सुनाई नहीं दे रही है तो बहुत सारी पार्टिस काफी ज़दा बढ़ रही हैं पर कश्मीर में स्वेश लिए उस पर क्या कहने हैं उस पर तो अच्छा है आजाएं मगर इन्होंने तो बीजेपी न जो इन्होंने हालत कर दी अभी मैं कहीं जाना चाहती हूं अभी वो कश्मीरी पंडित हमारे जिनके अटैक हुआ मैं वहां जाना चाहती थी नहीं जाने दिया हरमें कहीं जाना चाहती हूं कहीं कोई problem होती कुछ होती कहीं तो यह तो political activity हमारे यह district president है इनके हाँ हमला हो गय गई है इनके security award की गई है अब यह कहीं जाना चाहता है को थैसे तुम तो सक्योरिटी दो कहते हुआ हम सक्योर्टी देनी सकते है on political प्रसेस तो प्रसेस नहीं पार्टी क्या इन थी है कैसे पनती है वह ज бांती है covered जो असली political प्रोसेς जो पार्टीया चलाना चाहती उसको तो यह एंकरेजी नहीं करना चाहते तो इसको आधी अ Mix में इसी सब्सक्राइब करें आ Möglichkeiten दो परके किम कुट mRNA जटनाय से पगड़ाया यागा उनको जो के अंधर डाला जाता है उनकी लोक्रियां जो है वो बाहर के स्टाइट के लोगों के इस बीच में बांटी जाती ए उनकी जमीन यहां जल्दी जल्दी भिग जाया उसMे पचास के तैंट ड्यूटी का मैंने अपने टाइम में जो जमीन अवरोंतों के नाम पे खरीदी जाती थी उस पर स्टैंड ड्यूटी बिल्कुल खत्म की थी वो कानून उन्हें खत्म किया मगर आज सिर्फ इसलिए कि यहां के नौजवान के पास पाउं धरने के लिए जमीन न बचे इन्हों हमारे नौजवानों के रोजगार उनको सेल पर डाल दिया है कि उसमें बाहर के लोग भी अपलाइ कर सकते हैं इन्होंने हमारे जो यहां रेत है बाजरी है माबल है यहां तक कि जम्हों में जो शराब के साथ लोग करते हैं जो दुकाने हैं सब बाहर के लोग उनको दे दी तो दो बार रैट लेका तो दो बार इन्हों ने किया तो एक एक प्रजेक्ट का तो दो तीन तिन बार वो भी डॉक्तिता करते हैं तो उसे क्या होगा उसे तो कुछ नहीं